हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे से होंगे और आज आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो। और कैसे आज का दिन आपके लिए कैसे कटा? आज मैंने सवेरे जल्दी उठ के आज मेरे को बहुत काम था, थोड़े आ, घर की सफ़ाई वगैरह, धूल मिट्टी वगैरह बहुत वो हो रही थी, जाले वगैरह लग रहे थे, वो साफ़ किया था मैंने। और सुबह मैंने थोड़ी ऐसी सूखी सी सब्ज़ी आलू की बनाई थी और उसके संग बच्चों को फुलके सेक दिए थे और बेटे के लिए मैंने राजमा चावल बनाए थे। आज मेरे कई दिनों से बच्चों की इच्छा हो रही है halwa nagori खाने की। शायद आपने उसका नाम सुना होगा, पुरानी दिल्ली की। आ, अच्छी ये हलवाइयों के यहाँ पे मिलती है। हलवाइयों मतलब पुरानी दिल्ली लोग वालों का ये सबसे प्रिय नाश्ता है हलवा, वो साग पूड़ी और halwa nagori. तो आज मैंने सोचा क्यों ना अपने बच्चों के लिए घर में halwa nagori बनाऊँ और अपने फ्रेंड्स को भी दिखाऊँ। तो आज चलिए मेरे साथ, आज मैं halwa nagori बनाऊँगी। चलिए आप मेरे संग किचन में halwa nagori बनाते हैं। अब मैं किचन में आ गई हूँ। सबसे पहले मैं सूजी का nagori का आटा लगा के रख देती हूँ। उसमें मैंने सूजी गेरी है एक कटोरी भर के और दो चम्मच के करीब मतलब आधी सी जितनी बड़ी भर के मैंने सूजी ली है उसकी आधी कटोरी मैंने थोड़ी सी और उससे ज़रा सी कम मैदा ली है। इसको मैं ऐसे ही थोड़ा इसमें मोमन गेरूँगी। सबसे पहले मोमन गेरने से क्या होता है कि इसमें सॉफ्टनेस आ जाती है, मतलब फोकी फोकी बनेगी। Nagori हमेशा आ, आ, फोकी बनती है वो। और पुरानी दिल्ली की सबसे अच्छी इस, ये डिश है, आप कभी इसे बनाना तो बहुत अच्छी बनेगी। अब हमने इसमें मोमन गेर दिया है। अब मैं इसे हल्के हाथ से लगा के रख दूँगी। अगर आप इसे अभी टाइट लगा देंगे तो ये और टाइट हो जाएगी, तो इसे नॉर्मली आप हल्के हल्का पानी गेर के आटे की तरह लगा के रख दीजिए, क्योंकि सूजी को मैं अभी nagori के इसके आटे को अभी लगा के रख दूँगी तो जब तक मेरा हलवा बनेगा तो ये बिल्कुल ही सूजी जितना पानी वगैरह एक्स्ट्रा होगा उसको सब पी के फूल गई होगी, उससे टाइटनेस आ जाएगी इसमें अपने आप ही। तो मैं इसका हल्का हल्का पानी गेर गेर के, आप हल्का ही हल्का गेर के इसमें पानी गेर गेर के आप ये सूजी का nagori का आटा लगाना शुरू कर दीजिए। ये nagori का आटा हमारा बन के तैयार। इसमें बस एक कप भर के सूजी है और उससे चौथाई कप इसमें मैदा है, फीका ही इसे लगा के रखना है। अब इसको ऐसे लगा के तैयार करके इस डो को मैं अलग को एक साइड को रख दूँगी। और इस तरीके से आप कभी इसे nagori बनाना, nagori बहुत tasty लगती है। हम जब पहले पुरानी दिल्ली की साइड जाया करते थे तो जब आलू पूरी तो हम भाई नॉर्मली हम घर में बना लेते हैं, लेकिन आप कभी halwa nagori बना के खाना, आपको इसका अलग ही टेस्ट आएगा। इधर देखो मेरा ये आटा लग के तैयार हो चुका है। मैंने सोचा जितनी देर में मेरा ये डो तैयार होगा उतनी देर में मैं हलवा बना लूँगी। अब हलवे के लिए मैंने सबसे पहले इसमें घी गेरा है। घी गर्म होने पे मैं इसमें सूजी गेरूँगी। मैं इसमें मेवा वगैरह ऐड नहीं करूँगी क्योंकि nagori के हलवे में मेवा वगैरह कम गिरी हुई होती है, तो मैं इसको प्लेन ही बनाऊँगी, सिर्फ सूजी का हलवा। अब मेरा घी गर्म हो रहा है, एक कटोरी भर के मैंने सूजी ले ली है। अब मैं उसके बाद ये सूजी डाल के इसको भून लूँगी अच्छी तरीके से, जब तक धीमी आंच पे मेरी ये ब्राउन ना हो जाए। धीमी आंच पे सूजी को भून लेती हूँ। सूजी भून के मेरी तैयार होने वाली है। इसमें थोड़ा सा मुझे घी कम लगा था तो ज़रा सा थोड़ा और मैंने इसमें घी ऐड कर लिया है। इस तरीके से मेरा ये आटा, ये सूजी भुन रही है मेरी। सूजी भुनने के बाद मैं इसमें सबसे पहले मैं इसमें दूध गेरती हूँ। ये देखिए सूजी भुन के तैयार हो गई है मेरी। इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें सबसे पहले दूध गेरूँगी। दूध गेरने से क्या होता है कि जो हलवा होता है उसका टेस्ट और बढ़ जाता है। आप कभी सूजी का हलवा बनाएँ तो उसमें डायरेक्ट जैसे आपकी कोई भी चीज़ का आप हलवा, ये सूजी का, स्पेशली सूजी का आप हलवा बनाएँ तो उसमें सबसे पहले पानी ना गेर के आप उसमें दूध गेरना। जैसे एक गिलास पानी हो तो आप आधा गिलास के करीब दूध लेना, उसको थोड़ा थोड़ा करके ऐसे भून भून के इसको गेरना। उसके बाद आपको इसमें जितना पानी कम लगे आप उस हिसाब से इसमें पानी गेर देना। और मैं उसके बाद पानी को ऐड कर दूँगी इसमें। अब ये देखो ये मेरा खदकना शुरू हो गया है। मैं धीरे धीरे पहले इसको दूध को थोड़ा कम करके अब इसमें पानी गेरूँगी। पानी आपको जितना, आपको अगर सॉफ्ट ज़्यादा हलवा पसंद है तो सॉफ्ट के हिसाब से बनाना, और अगर आपको खिला खिला हलवा चाहिए तो उस हिसाब से आप पानी गेरना। अब मैंने इसमें पानी गेरना शुरू कर दिया है। मुझे जितना चाहिए, जैसे आधा गिलास मैंने दूध लिया था तो एक गिलास भर के मैंने इसमें पानी लिया है और एक कटोरी मेरी सूजी है। अब मैं इसमें पानी गेर दूँगी। सूजी। ये देखिए, अब मेरी ये हलवा, ये सूजी मैंने इसमें पानी गेर दिया सारा, ये धीमी आंच पे मैंने इसका हलवे का, ये जब देखती हूँ घोल घोल के, ये जब मेरा गाढ़ा होने लगेगा, उसके बाद ही मैं इसमें चीनी गेरूँगी। चीनी भी आप अगर तेज़ मीठा लेते हैं तो तेज़ मीठा गेर सकते हैं और मीडियम लेते हैं तो मीडियम गेर सकते हैं। मैंने एक कटोरी भर के जिस कटोरी के नाप से मैंने सूजी ली थी, उसी कटोरी के नाप से मैंने चीनी ली है। चीनी डाल दी है मैंने इसके अंदर। अब इसको मैं धीमी आंच पे भूनती रहूँगी और भूनूँगी जब तक जब तक मेरी ये सूजी घी ना छोड़ दे, मेरा हलवा घी ना छोड़ दे, जब तक मैं इसे धीमी आंच पे भूनती रहूँगी। एक तरफ मेरा हलवा तैयार हो रहा है, दूसरी तरफ मैंने अपनी nagori के लिए कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें मैंने घी चढ़ा दिया है। अब मैं अपने उसकी इधर की साइड में उसको जो मैंने nagori का आटा तैयार किया था उसको खूब अच्छी तरीके से एक सा कर लूँगी, खूब अच्छी तरह मलूँगी और उसके बाद छोटी छोटी लोइयाँ बना के इनको क्या कहते हैं, जब बिल्कुल लगे कि हमारी आंच अच्छी तरीके से गर्म हो गया उसके बाद ही आप nagori डालना, नहीं तो ये हमारी फूलेंगी नहीं। इस तरीके से आप अपनी nagori को हल्के हल्के हाथ से करना, एक एक आपकी फूल फूल के निकलेगी। क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, पुरानी दिल्ली में नगोड़ियाँ फूलती हैं तो उसके अंदर उसको फोड़ के उसके अंदर हलवा भर के देते हैं, इसलिए ये halwa nagori कहलाती है। और इतनी tasty लगती है खाने में, बहुत ही इसका स्वाद ही अलग आता है। और ये आपको कहीं और नहीं मिलेगी। मैंने मैंने तो अभी तक देखी नहीं, सिर्फ पुरानी दिल्ली की साइड ही इसको लोगों को पसंद करते हुए देखा है। और वहीं पे हम लोग जाते थे तो ये ज़रूर खाते थे।
बच्चे घर पे भी लेके आते थे, लेकिन अब हम आजकल जा नहीं पा रहे, आपको पता ही है आजकल क्या हाल चल रहा है। तो बच्चे कई दिन से मेरे कह रहे थे कि मम्मी halwa nagori घर में ही बना लो। तो मैंने सोचा चलो आज शाम को मैं halwa nagori बनाती हूँ और आप लोगों के साथ अपनी ये डिश को शेयर करती हूँ। अब ये देखिए मेरी nagori देखो, अब ये जब तक लाल ऐसी हो जाएगी, करारी करारी लाल सी सिकी सिकी, जब ही आप इसको उतारना, क्योंकि इसमें एक तो आप इसको कैसी रख दोगे, मतलब बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होएगी, ऐसी करारी करारी सिकेंगी। इस तरीके से मैं अपनी सारी nagori उतार लूँगी। अभी आपको दिखाऊंगी जब मेरी ये बन के तैयार हो जाएंगी, आप खुद देखेंगे कि कितनी tasty न-, halwa nagori बनी हुई है। अब ये देखो मेरी halwa nagori, एक एक मेरी nagori फूल फूल के निकलेगी। आप भी बस इसी तरीके से हल्के हल्के हाथ से इसको करना, बस ये ध्यान रखना आँच जब बहुत तेज़ गर्म हो जब ही आप इस इनके nagori के इसको डालना। इस तरीके से सारी करके मैं सेक लूँगी। ये देखिए इस तरीके से सीखिए ये हलवा, ये nagori और ये हलवा। अब मैं आपको बताती हूँ कैसे भर के इसको खाते हैं। दो nagori अलग प्लेट में रख के इनको हल्का सा बीच में से ऐसे फोड़ लेते हैं, जैसे गोलगप्पे वगैरह होते हैं ना, बीच में से कर लेते हैं, एक होल सा बना के। अब देखो इसके अंदर मैं हलवा भर दूंगी। ये वहाँ पे इस तरीके से दिया जाता है halwa nagori और ऐसे खाया जाता है। आप कभी बना के देखना, आप लोगों को भी बहुत अच्छी लगेगी। और खाने में भी कैसा लगा आपको स्वाद, इसका किस तरीके से लगी, ये मुझे प्लीज़ ज़रूर बताना। ये मेरा halwa nagori बन के तैयार है, कैसा बनाया है ये ज़रूर बताना मुझे। Thank you. इसके लिए आपने halwa nagori मेरी बनाते हुए देखी। मैंने halwa nagori बनाई है तो मैंने सोचा भगवान को भी भोग लगा दूं। अब मैं ये छत पे आ गई हूँ। छत पे मैंने कपड़े उतार लिए हैं। मैंने कपड़े सुबह सुखाए थे, उस वक्त बारिश हो रही थी तो सोच रही थी डालूँ या नहीं डालूँ, पर मेरे कपड़े इस तरीके से गीले हो गए थे, मैं उनको तेज़ बारिश में ही डाल गई थी। लेकिन चार पाँच घंटे बाद आई तो देखा मेरे कपड़े सारे सूख चुके थे और इनको चिमटी लगा लगा के मैं कपड़े सुखा गई थी। दो चार ऐसे हल्के हल्के से गीले लगेंगे तो मैं इनको नीचे जाके डाल दूँगी इन कपड़ों को। ये देखिए मेरे सारे कपड़े सूख चुके हैं। मौसम आज सही है, कोई ज़्यादा ऐसा ख़ास तो है नहीं, पर फिर भी मेरे कपड़े सारे सूख गए हैं।
थोड़े कपड़े सुखाए थे। आज जब मैं कपड़े सुखाने आई थी तो उस वक्त ही हल्की हल्की बारिश लगी, लेकिन जैसे ही मैं कपड़े सुखाने लगी तो बहुत ज़ोर से बारिश आ गई थी। अब कपड़े गीले हो चुके थे तो फिर मैंने सोचा अब इन्हें उतार के भी क्या करूँगी, तो इसलिए मैं कपड़े सुखा के ही चली गई थी। अब जब आई थी, मैं आई थी बारह, साढ़े बारह बजे कपड़े सुखाने आई थी। अब इस टाइम I हूँ तो कपड़े मेरे सारे सूख गए हैं, तो मैंने कपड़े अपने उतार लिए हैं। थोड़ा छत पे आई हूँ तो मैंने सोचा चलो थोड़ा बैठ भी लेती हूँ, थोड़ा घूम लेती हूँ छत पे, फिर उसके बाद मैं उसके बाद ही नीचे जाऊँगी। आज कल जैसे कल मौसम में ठंडक थी तो आज इतनी ठंडक सी नहीं है, मतलब ऐसी गर्मी भी नहीं है, पर यह है कि मौसम थोड़ा ठंडक नहीं है, उमस सी हो रही है थोड़ी। तो सोचा चलो थोड़ा सा टहल के फिर नीचे चली जाऊंगी। आप देखो बादल से भी देखो कैसे हो रहे हैं।
हमारी बराबर वाली छत पे एक छोटा सा बच्चा खेल रहा था तो वो हमसे कह रहा था कि मुझे गोदी ले लो तो हम उससे बोलने लग गए थे। दूर से ही बोल रहे थे बार बार कह रहा था कि मुझे गोदी ले लो, बेटी से भी कह रहा था मेरी। तो उसके बाबा के साथ ही आया हुआ था तो उसके बाबा हमारे पास लेके आए कि इसको ले लो अपने साथ, आने की जिद कर रहा था वो इधर की साइड। तो हम उसके साथ बात करने लग गए, खेलने लग गए। ये इतना शैतान बच्चा है, मिट्टी खाने के लिए हमें दूर से कबूतर दिखा रहा था और इतनी देर में मिट्टी का ढेला इसने अपने मुँह में डाल लिया। इतना शैतान बच्चा है ये, बहुत ज़्यादा।
फ्रेंड्स, मैंने आपको आ, सबसे पहले स्क्रब के बारे में बताया था, आपने ज़रूर उसको यूज़ करके देखा होगा, कैसे लगा आपको वो। उसके बाद मैंने आपको ब्लीच के बारे में बताया था। ब्लीच भी बहुत अच्छी है। सबसे बड़ी बात है कि ये हर्बल है और हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी है। आज मैं आपको तीसरा टिप्स देती हूँ, beauty tips, और वो भी आप यूज़ करोगे तो वाकई में रिजल्ट उसका अच्छा है। तीसरा टिप्स है आपका एलोवेरा। हमारे घर में एलोवेरा के पौधे लगे रहते हैं, अगर नहीं भी हो तो स्पेशल आप उसके लिए ज़रूर लगाना एलोवेरा। एलोवेरा की जेल, ताज़ी जेल हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी है। इसके अच्छे रिजल्ट के लिए सिर्फ आपको इतना करना है, इसको रोज़ रात को सोने से पहले लग, इसके बीच की जो जेल होती है अपनी स्किन पे, स्किन पे लगा के गले तक वगैरह इसको लगा के आप रात को सो जाइए। चेहरा धोने की आपको ज़रूरत नहीं है। आप एक हफ्ते में ही अपनी स्किन पे रिजल्ट देखेंगे कितना अच्छा आया है। प्लीज़ इसको यूज़ करके ज़रूर देखना। मैं इसको खुद भी लगाती हूँ, मेरी बेटी भी लगाती है, और जब मैंने खुद इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा देखा तभी मैंने आपको इसको बताया है। तो आज का मेरा तीसरा टिप्स है एलोवेरा जेल, और इसको अपनी स्किन पे आप लगाइए, रोज़ रात को सोने से पहले लगाइए जेल की तरह, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा।
नीचे जा रही हूँ फ्रेंड्स, देखूँ नीचे जाके जो मेरा काम थोड़ा बहुत बचा होगा उसको देखती हूँ मैं। छत पे बस कपड़े वगैरह ले लिए थे मैंने, मौसम वगैरह की थोड़ा एंजॉय कर लिया। अब नीचे सीढ़ी उतरती हूँ। और कैसा लगा आज आपको मेरा ब्लॉग? आज मैंने ब्लॉग में देखा halwa nagori बनाई थी। आ, आशा करती हूँ आप लोगों ने भी अच्छी तरह बनाना सीख ली होगी halwa nagori। ये पुरानी दिल्ली की स्पेशलिस्ट डिश है, एक तरीके से बहुत पसंद करते हैं लोग बाग। हलवाइयों के यहाँ पे वहाँ पे साग पूड़ी और ये halwa nagori ज़रूर बनाई जाती है। और
और कहीं आपको ये मतलब सुनने को नहीं मिली होगी। तो आज मैंने halwa nagori बनाई थी, ऊपर छत पे गई, उसके बाद मैं halwa nagori बना के किचन को ऐसी छोड़ के मतलब थोड़ी संबाई साफ़ करके ऊपर चली गई थी छत पे। वहाँ से कपड़े लेके आई मैं। थोड़ा सा मैंने आपको ऊपर बताया beauty tips के बारे में, एलोवेरा जेल, आप उसको ज़रूर यूज़ करना, बहुत अच्छी चीज़ है एलोवेरा जेल। रोज़ रात को लगा के सोना, उसके बाद उसका रिजल्ट देखना कितना अच्छा आता है। तो अब मैं अपने ब्लॉग का यहीं पे एंड करती हूँ। फिर आपसे मुलाकात होएगी। जय जिनेन्द्र, नमस्ते।